नमस्कार, आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में। हाँ जी हाँ, ठंडियों का मौसम चल रहा है या बाकी अन्य मौसम में भी आप में से कई सारे लोगों को, खास करके जिनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है या छोटे बच्चों को इस तरह की तकलीफ देखने मिलती है कि खांसी आती है और गले में कुछ हल्का सा इरिटेशन जैसे होता है और लगातार सूखी खांसी आती जाती है और खांस खांस के ऐसी हालत हो जाती है कि चेहरा एकदम लाल हो जाता है, हालत ख़राब हो जाती है और बाद में फिर कुछ इन्हेलर्स या कुछ टैबलेट्स, एंटी एलर्जी किस तरह की औषधियाँ लेनी पड़ती है। तो आज इस वीडियो में जानेंगे हम कि सूखी खांसी क्यों होती है और अगर वो प्रॉब्लम होती है तो उसमें तेल किस तरह बहुत अच्छा काम कर सकता है। पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का ओज आयुर्वेद में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में, जो कि आयुर्वेद की संहिताओं में लिखा हुआ है। और आज हम एक टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नाम है सूखी खांसी या फिर dry cough की जिनको तकलीफ होती है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिसको इस तरह की तकलीफ होती है, खास करके जिनको धूल से या किसी चीज़ से एलर्जी है, उनके साथ ऐसा होता है कि धूल मिट्टी में गए, या कई महिलाएं बोलती हैं कि घर का हम जैसे ही साफ सफाई ये सब चालू करते हैं तो अचानक से हमें सूखा खांसी आने लगता है। अब खांसी या cough भी दो तरह का देखने मिलता है। एक तो ज़्यादातर जिनको बहुत ज़्यादा cough निकलता है सफ़ेद या पीले कलर का, और कई लोगों के साथ ऐसा होता है cough नहीं निकलता, बस इरिटेशन होता है और खांसी जैसा उनको कंटिन्यू खांसी आती रहती है, चेहरा लाल हो जाता है, बहुत ज़्यादा खांसने के कारण सीने में दर्द होने लग जाता है, श्वास लेने में तकलीफ होती है, जो फ्लैंक्स के एरियाज हैं जिसमें आप आयुर्वेद में पार्श्वशूल बोला है, उस तरह की तकलीफ है। तो बहुत सारी तकलीफें देखने मिलती है। तो आपके जो सीने का एरिया है वो cough का प्रधान एरिया होता है। और श्वास रोग के हमने जो वीडियोस डाले थे उसमें आपको बताया था कि श्वास की जो भी बीमारियां होती हैं वो ज़्यादातर वात और cough के कारण ज़्यादा होती है। श्वास रोग की जो भी बीमारियां हैं वो कौन सी वायु से होती है? प्राणवायु। आयुर्वेद में तीन चीज़ें हैं, वात, पित्त, cough. उसमें से वात भी पांच अलग अलग प्रकार से शरीर में काम करता है, या आम भाषा में बोले तो वात के पांच अलग टाइप हैं, जैसे कि प्राण, उदान, व्यान, समान, अपान। उसमें से जो प्राण वायु है वो दो एलिमेंट से बनती है या दो महाभूतों से बनती है, जल और वायु महाभूत। तो जल और वायु, अगर जल महाभूत प्राण वायु के अंदर एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा तो आपको गीला cough निकलने लग जाएगा। अगर वायु महाभूत प्राणवायु के अंदर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो आपको सूखी खांसी आने लग जाएगी। क्लियर? तो ये प्राणवायु की बीमारी है जो कि एक्स्ट्रा वायु एलिमेंट या फिर वात के ज़्यादा बढ़ने के कारण होता है। तो वात अगर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो वो वहाँ चीज़ों को सुखा देता है और वात के कारण जो इरिटेशन होता है उसके कारण बहुत ज़्यादा cough होने की समस्या होती है। तो आपको, चाहे वो आपके घर में बच्चा हो, बूढ़ा हो, बड़ा हो, कोई भी व्यक्ति अगर उसे सूखी खांसी आने की तकलीफ है तो इसका मतलब है कि उसके शरीर में वायु या फिर वात बढ़ गया। चलो क्लियर।
तो सिंपल सी चीज़ समझ में आती है, प्राणवायु की समस्या है। अब प्राणवायु के अंदर वायु महाभूत बढ़ा हुआ है, तो जो भी वात बढ़ाने वाली चीज़ें हैं पहले वो स्टॉप करो, जैसे पंखे के नीचे डायरेक्ट बैठना, ठंडा पानी ये सब पीना वीना, ठीक है, या धूल मिट्टी विट्टी वाली जगहों को, इनको अवॉइड कीजिए। तो एक तो पहली चीज़ जो उसके कारण है उन कारणों को बंद कीजिए। या अगर बहुत ज़्यादा मल ये सब रोकने की आदत है, बहुत सूखा, कई लोग सूखा चना, सूखा मूंगफली इस तरह की चीज़ें खाने की आदत होती है, तो उस तरह की चीज़ें आप अवॉइड कीजिए। या एसी, पंखा, ये दोनों ड्राइनेस पैदा करने का काम करते हैं बॉडी में, तो उन्हें आप अवॉइड कीजिए। इलाज में क्या करना है, तो भाई वात है, वात के लिए बेस्ट इलाज आयुर्वेद में क्या बोला है, तेल बोला है, ठीक है, कि वात के लिए तेल, पित्त के लिए घी और कफ के लिए शहद। सो ऐसे ही वात अगर एक्स्ट्रा बड़ा है, उसके ड्राइनेस के कारण सूखा खांसी आके हालत खराब हो रही है, तो पहला मेडिसिन इसमें आ जाएगा तेल। तेल क्यों? क्योंकि तेल स्निग्धता, चिकनापन लाने का काम करेगा। कौन सा तेल? तो आपके घर पे जो मीठा तेल होता है, जैसे मूंगफली का तेल, ग्राउंडनट ऑयल या फिर पीनट ऑयल बोलते हैं, वो आप ले सकते हो। मूंगफली का तेल आपको चल जाएगा, या फिर तिल का तेल भी चल जाएगा। तो मूंगफली का तेल ले लो या तिल का तेल ले लो। नंबर 1 क्लियर। दूसरा, इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी चाहिए। वात को कौन से 3 रस कम करते हैं? टोटल 6 रस होते हैं, मीठा, खट्टा, नमक, तीखा, कड़वा, कसैला। सो उसमें से जो शुरू के 3 रस हैं, मीठा, खट्टा और नमक, ये 3 वात को कम करते हैं, और लास्ट के जो 3 हैं कि तीखा, कड़वा, कसैला, ये वात को बढ़ाते हैं। तो शुरू के 3 रस मीठा, खट्टा, नमक वात कम करने वाले, लास्ट के 3 तीखा, कड़वा, कसैला वात बढ़ाने वाले। चलो इतना क्लियर। हमें यहाँ पे पता चला वात के कारण है, तो एक चिकनी औषधि ले ली। दूसरा, अब यहाँ पे इन 3 रसों में से या तीनों रसों का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। तो भाई मूंगफली का तेल या तिल का तेल लिया, उसके अंदर चाहिए तो एक चुटकी सेंधा नमक डाल के हल्का सा गुनगुना कर लिया, ये हो गया। आपके घर पे अगर नींबू है तो थोड़ा सा नींबू उसमें डाल सकते हो, या आंवला एक चुटकी डाल सकते हो। और जो मुलेठी होती है, जिसको कि यष्टि मधु भी बहुत सारे लोग कहते हैं, उसका पाउडर 2 चुटकी डाल दिया। तो एक चम्मच तेल का, एक चुटकी सेंधा नमक, थोड़ा सा नींबू या फिर आंवले का एक चुटकी पाउडर और यष्टि मधु का 2 चुटकी पाउडर, ये अच्छा कॉम्बिनेशन हो गया। अब इस तेल को उसे पिला देना है जिस भी व्यक्ति को तकलीफ हो रही है, या ये पी के ऊपर से गर्म पानी पीना है। अगर एक बार में ही ये कम नहीं होता तो 10-10 मिनट के अंतर पे 2 या 3 बार इसे दे सकते हैं। तो इसे देने से कंटिन्यू जो बात का रूखापन या सूखापन है ये होगा। दिन में इसे 3 या 4 बार या फिर 5 बार तक, डिपेंड करेगा कितना ड्राइनेस है, उस आधार पे दे सकते हैं। छोटे बच्चे हैं तो कम मात्रा में 1 या 2 चम्मच, और बड़े लोग हैं तो 5-6 चम्मच तक भी ले सकते हैं अगर ड्राइनेस की मात्रा बहुत है। खाने में घी का प्रयोग करना चाहिए, पीने के लिए केवल उष्ण जल या जो गर्म पानी है उसी का प्रयोग करना चाहिए, वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। इस तरह की चीज़ें यूज़ करेंगे तो फ़ायदेमंद हो सकता है। अगर बिल्कुल भी गीलापन नहीं है, ये ध्यान रखिए, तो यहाँ पर एक और कॉम्बिनेशन आपके लिए यूज़फुल हो जाएगा।
दूध स्निग्ध होता है नेचर में, बट वो कफ बढ़ाता है, तो उसके साथ या तो आप त्रिकटु पाउडर उसमें ऐड करो, सौंठ काली मिर्च पीपल जिसको बोलते हैं वो, या फिर नॉर्मल जो आपके घर पे जिंजर है या फिर काली मिर्ची है, तो 100 ml दूध के अंदर 2 या 3 काली मिर्च के छोटे छोटे दाने डालकर, या फिर सौंठ 2-3 चुटकी डालकर उसको बॉईल करके, या फिर कुछ नहीं तो हल्दी तो अवेलेबल होगी, हल्दी भी उष्ण है, ठीक है, गर्म है नेचर में, तो वो दूध के साथ डालकर यूज़ कर सकते हैं अगर सूखा कफ या फिर सूखी खांसी, dry cough होने की समस्या है। अभी ठंडियों का मौसम चल रहा है तो खास करके इस मौसम में बहुत सारे लोगों को ड्राइनेस के कारण ये तकलीफ होने की समस्या शुरू हो जाएगी। ये चीज़ कीजिए। एक और चीज़ शुरू करना चाहिए, अगर आपके घर पे तेल है या फिर तिल का तेल, सरसों का तेल, इसमें से कोई भी तेल, उसमें 1 से 2 चुटकी सेंधा नमक डालिए, तेल को गर्म कीजिए और ख़ास करके चेस्ट का एरिया, जो आपकी ये सीने का एरिया है वहाँ पे, और आपका जो बैक है, पीठ का जो एरिया है वहाँ पे, और जो पेट है, ये 3 जगह पर, सीने पे, पीठ पे और पेट पे रोज़ सुबह स्नान से पहले हल्के गुनगुना तिल का तेल या सरसों का तेल लेकर उससे मालिश करना चाहिए, थोड़ा सा 1-2 चुटकी सेंधा नमक या फिर काला नमक डाल के। इससे क्या होगा कि यहाँ की जो रुक्षता है वो कम हो जाएगी और आपको जो ये तकलीफ हो रही है सूखी खांसी आने की, वो बहुत जल्दी इसमें आराम मिल जाएगा। कई लोगों को ऐसा होता है कि कफ सूखा हुआ वहाँ पड़ा रहता है, तो अगर आप इस तरह तेल की मालिश करेंगे और बाद में गुनगुने पानी से स्नान करेंगे तो जो एक्स्ट्रा जमा हुआ जो भी कफ है वो भी निकलने में आपको मदद मिलेगा। तो सूखी खांसी हो या गीली खांसी, उसमें तेल मालिश दोनों में यूजफुल हो जाएगा। और इंटरनली अगर सूखी खांसी तो उसमें जो आपको ये कॉम्बिनेशन बोले, या तो तेल यष्टि मधु आंवला और सेंधा नमक के साथ ले सकते हो, या फिर पीने के लिए आप दूध के अंदर काली मिर्च या फिर हल्दी ये डालकर ले सकते हो, सुबह या फिर शाम को, दिन में 1 या 2 बार करेंगे तो भी चलेगा। हाँ, दूध और खाने के बीच में 3 घंटे का अंतर जरूर रखना, ठीक है। तो ये, और खाने में घी का यूज़ कीजिए या फिर तेल के प्रोडक्ट्स आप खा सकते हो, तला तेल वाले जो भी आइटम है वो खा सकते हो। ठंडी हवा, पंखे से, उन सबसे बच के रहना है। बाहर जा रहे हैं तो कान को ढक के रखिए क्योंकि वो वात प्रकोप करता है। सोने से पहले पैर के जो तलवे होते हैं उसमें तेल की मालिश कर सकते हैं, तो वो भी रुक्षता कम करने में मदद करेगा। तो आप में से जिन लोगों को ये डाउट था कि सूखी खांसी होती है या dry cough होता है उसके लिए क्या करें, उनके लिए ये वीडियो। ऐसे और कौन सी चीज़ के ऊपर आपको डाउट है या किस टॉपिक पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं, हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।